नमस्तेकार और आज हम कड़े हैं इंडियन अम्बूलेंस के सामने जिसका नाम है टाटा विंगर 2007 में लॉंच हुई थी और ये 2021 का सेकंड जनेरेशन वेरियंट आप देख रहे हैं सिर्फ डीजल में आती है रेंज शुरू होती है एक शुरूम 14 लाइक रूपीज से और टॉप अल्ली कीमत है 23 लाइक रूपीज और ये बेसिक मॉडल विंगर अम्बूलेंस आप देख रहे हैं विंगर पैसेंजर मॉडल की प्राइस शुरू होती है 13 लाइक रूपीज है और ये इस 125 पार्ट वन नॉम को कंप्लाय करती है विंगर अम्बूलेंस ये चार ओप्शेंस में अविलेबल है पेशेंट ट्रांसपोर्ट, बेसिक लाइफ सपोर्ट, एडवांस लाइफ सपोर्ट और शेल मतलब कि कई कस्रमाइजेशन ओप्शेंस अविलेबल हैं विंगर अम्बूलेंस में प्रीमियम टफ डिजाइन फिलोसफी है तीन साल तीनलाग क्लिमेटर की वारंटी टाटा देती है विंगर अम्बूलेंस पे अम्बूलेंस एक मेडिकली एक्क्यूप्ट वाइकल है जो पेशेंट्स को ट्रीटमेंट फेसिलिटीज या हॉस्पिटल सक ट्रांसपोर्ट करती है तीनिस स्थिलिश फंट देजाइन और यह एद्लाइंप और यह मैड ब्लैक फिंश में प्लेड ग्रिल ताता मुटर्स का लोगो mirror writing ambulance और यह wrap around LED DRL wipers है और यह उपर siren और blue warning beacon है AC है manually adjustable outside mirrors है turn indicator और यह rod of Asclepius medical symbol reflectors है 5.5 meter length है 2.6 meter height है 185 mm ground clearance है 2100 kg curb weight है और 3400 kg gross weight है विंगर ambulance का और यह है 15 inch के steel wheels आगे disc brakes और पीछे drum brakes मिलेंगे ABS के साथ ज्यादा average के लिए eco fuel saving mode है बहतर right quality के लिए आगे coil spring के साथ mag person strut suspension मिलेंगे और पीछे hydraulic telescope एक shock absorber के साथ parabolic leaf spring suspension मिलेंगे आगे पीछे anti roll bar भी मिलेंगे फ्रंट वील ड्राइ वेविंगर कम noise, vibration और harshness levels के लिए इससे transmission losses भी कम होंगे और यह LED tail light ambulance का sticker footstep spare wheel monocoque chassis है Tata की bedging medical stickers stop lamp winger की bedging 215 mm single plate dry friction clutch है semi hydraulic actuation के साथ easy driving के लिए telematics और fleet management solutions है convenience के लिए lean nox trap, L&T और diesel particulate filter DPF technology है ज्यादा कमाई के लिए और यहां से बढ़ेंगे diesel और यह exhaust tail pipe Tata alert है जिसके अंदर आपको 24 hour vehicle restoration 30 minutes में receipt breakdown assistance और vehicle restoration में delay होने पर 1,000 rupees per day compensation मिलेगा top model में कई medical equipment fitments के भी options हैं जैसे defibrillator, cardiac monitor, ventilator, suction pump और neubilizer patient transport के लिए डिजाइन की गई है यह ambulance पीशे दो बड़े doors है easy entry और exit के लिए आई एंडोर्स को open करके देखते हैं सेंड गोवेन के glass हैं और यह डोर अंदर की तरफ से open होगा हैंडल बार है डोर पे काफी बड़े glasses है AIS 125 comply fabrication है patient safety और germ free environment के लिए अंदर कई सारे modifications आप करवा सकते हैं और यह vanilla policy में bench seat sliding windows है और यह panic help button उपर AC vents है इधर भी button दिया गया है और यह fire extinguisher और यह कुछ information है stretcher के लिए काफी space दी गई है winger ambulance में handle bar है curtain hooks है दो काफी बड़ी lights दी गई है और यह storage box काफी space है इसके अंदर sliding window easy communication के लिए driver के साथ AC की controls और यह है auto loading stretcher self folding wheels के साथ और इसे इसको निकाला जाएगा auto folding wheels hocks फी देगा है इसमें के लिएग सक्षाने युझा पिल उपँ प्रहाएव, प्रहाएगा और यहाएगा है माँ खेप प्रहाएगा जाव लिएो बिएगा जावब को आवपराए-वा काईब नहाएगग आइए ड्राइवर साइड दोर खोल कर देखते हैं यहां पर दोर पर नीचे बॉटल होल्डर दिया गया है काफी स्पेस है हैंडल बार है मैनुवल विंडोस है और यह कस्ट्रमर के नंबर फोट स्टेप टायर प्रेशन फॉमेशन थ्री वे अड्जेस्टेबल ड्राइवर सीट है दो पैसेंजर सागे बैठ सकते हैं सीट बेल्ट्स हैं हेड रेस्ट है लाइट दी गई है उपर और यह है फोर स्पोक स्टेरिंग कारपेट पैडल्स बॉनेट खोलने के लीवर थोड़ी स्पेस मैनुवल हैंड ब्रेक और यह है टी ए सैवंटी फाइव स्पीड मैनुवल ट्रांस्मिशन तीन एसी वेंट्स हैं डूवल एसी है एक ड्राइवर और दूसरा पेशेंट कंपार्टमेंट के लिए दो यूएस्बी पोर्ट्स हैं लाइट के बटन यहां थोड़ी स्पेस म्यूजिक सिस्टम के लिए और यह है पब्लिक एनॉस्मेंट सिस्टम दो हॉन मोड्स, दो साइरन मोड्स, दो ब्लिंकर मोड्स और बीकन लाइट कंट्रोल के साथ और यह दैश्पोट के फिनिश यहां थोड़ी स्पेस दी गई है हैंडल बार, रियर व्यू मिरर, सन वाइजर और यह है पावर एसिस्टेड रैक अ बिनियन स्टेरिंग और यह लाइट के कंट्रोल्स, यह वाइपर के कंट्रोल्स और यह है इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर जो दिखाएगा स्पीड, र्पीम, ओडो मिटर, टाइम, कूलन तेम्प्रेचर, फ्यूल लेवल और काई इन्फोमेशन ओडोमेटर, ट्रिपमेटर, यह एको ड्राइमोड, लाइट का बटन, यह दीपफ का बटन, यह दीपफ का बटन, तो यह है 2200cc, इन्लाइन, फर्स सिलेंडर, BS6, टाटा, डाइक, और डीजल एंजन, 98 होर्स पावर है, 200 Nm टॉर्क है, और 13.5 का एवरेज मिलेगा, 60 लिटर के फ्यूल टैंक है, ट्वेल वोल्ट की एमरॉन बैटरी है, 2200cc डीजल एंजन है, कुछ इन्फोमेशन, तो कैसे लगी आपको विंगर एम्बॉलेंस हमें कमेंट्स में बताईए, थैंक यू, रओे स्ऩेफ़ के घंप सावरųDeeGA, प्रभ इन्फोमेश की एम्बॉलेंस, विंग इन्फोमेशन, अप्यटकर कर भूप्यों कि अफूद घर्धर के बिल्पिक ज動画 टीखित tu को के हैं सब्सक्राम lug कि और कियासे झाल झाल